नमस्कार दोस्तों, इस वक्त आप सुन रहे हैं TV nine digital channel पर अपना पसंदीदा प्रोग्राम पॉडकास्ट और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त Sanjeev Chauhan. आज मन बेहद उदास है। पॉडकास्ट की इस स्क्रिप्ट को लिखते वक्त भी उंगलियां कांप रही हैं, बार बार मन भरा रहा है, खुद को बेहद कमजोर और बुझा बुझा सा महसूस कर रहा हूं। दो चार लाइनें लिखने के बाद बीच बीच में रुक जाना पड़ रहा है, क्योंकि पॉडकास्ट की यह कड़ी हर दिल अजीज लता दीदी की इस इंसानी दुनिया से हुई रुखसती पर जो लिखनी पड़ रही है। जानता हूं कि इस मायावी दुनिया से जमाने में हम सबको कूच करना है, फिर भी लता दीदी की आवाज़ का गुलाम बेईमान मन भला कैसे माने कि नींद में सोते इंसान को भी जगह देने की कुव्वत रखने वाली मधुर आवाज़ जमाने में अब दोबारा कभी कहीं भी किसी भी मुकाम पर लाइव सुनने को नसीब नहीं होगी। वही लता दीदी जिनका गाया गीत सुनने के बाद आज़ाद हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू तक खुद को सरेआम बिलखने से नहीं रोक पाए थे। ऐसी लड़ैती चाशनी सी मीठी आवाज़ यानी लता दीदी के मरहूम होने पर हम और आप भले ही अपने मन की बात मुंह से आज बयान कर पाने के हाल में ना हो, मगर बिना कुछ बोले ही एक दूसरे के दिलो ज़हन के आलम का अंदाज़ा तो आसानी से लगा ही सकते हैं। दो तीन दिन पहले अस्पताल स्टाफ के साथ व्हील चेयर पर सफेद कपड़ों में लिपटा दीदी को देखकर हिम्मत बंधी थी कि वे अस्पताल से लौटकर कुछ दिन में घर वापस आ जाएंगी, मगर जमाने में भला वैसा कभी कहीं हुआ है जैसा इंसान ने मांगा या चाहा? तो फिर भला हर दिल अजीज मल्लिकाए तरन्नुम लता दीदी की भी सकुशल घर वापसी कैसे हो पाती? हम तो इंसान ठहरे, बेईमान मन वाले इंसान, जो हमेशा समय और विधि के लिखे विधान को धोखा देकर उसके आसपास अपनी खुशियों की तलाश में भटकते रहते हैं, जबकि सच्चाई तो सब समय की तिजोरी में बंद होती है। छह फरवरी सन दो हज़ार बाईस को यानी अब से कुछ देर पहले ही पॉडकास्ट की इससे पहली वाली कड़ी में सुनाया था आपको वो किस्सा कि सत्ताईस जनवरी सन उन्नीस सौ तिरसठ को कवि प्रदीप के लिखे और लता दीदी द्वारा गाए गीत को सुनकर देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू कैसे बिलख पड़े थे। अब लता दीदी को बतौर श्रद्धांजलि पेश पॉडकास्ट के इस कड़ी में बयान कर रहा हूं उस गाने का किस्सा जिसे अपनी आवाज में रिकॉर्ड कराने का अफसोस या फिर पछतावा हम सबकी हर दिल अजीज लता दीदी अपनी मौत के बाद भी अपने साथ ही लेकर गई हैं। बेहद कम मगर सटीक यानी नाप तोल कर बेहद धीमी आवाज में बोलने की माहिर लता दीदी ने खुद ही इस किस्से को गाए बगाए अक्सर अपनी जिंदगी में बयान किया था। किस्सा था उस गाने का जिसे जाने अनजाने लता दीदी ने रिकॉर्ड तो अपनी आवाज में करवा दिया, मगर उन्हें यह अंदाजा नहीं था कि उनकी आवाज में रिकॉर्डेड गीत जब वैजयंती माला के ऊपर फिल्माने के बाद फिल्मी पर्दे पर आएगा तो वो लता दीदी की जिंदगी भर का मलाल या नासूर बन जाएगा।
जिस गाने का जिक्र मैं आज यहाँ आपसे कर रहा हूँ वो था सन उन्नीस सौ चौंसठ में आई राज कपूर की फिल्म संगम का। गाने के बोल थे मैं क्या करूं राम मुझे बुढ़ा मिल गया। गीत का संगीत दिया था शंकर जयकिशन ने और गीत के लेखक थे शैलेंद्र सिंह। इसमें कोई शक नहीं कि संगम जैसे ही सिनेमाघरों में रिलीज हुई, लता दीदी की आवाज में रिकॉर्ड और वैजयंती माला पर फिल्माए फिल्म के इस गाने ने उस जमाने के नौजवानों और बुजुर्गों की जुबान पर कब्जा कर लिया था। मगर तब के जमाने की महिलाएं, लड़कियां उस गाने को देख सुनकर अपने आप में शर्माए बिना नहीं बसती थीं। ये बात लता दीदी के कानों तक भी पहुंच गई। लता दीदी ने जब गाने का फिल्मांकन देखा तो उनके मुंह से बस इतना ही निकल सका था, उफ, गजब हो गया, यह मैंने क्या कर डाला। मतलब जब तक गाने की ऊंच नीच लता मंगेशकर की समझ में आई तब तक उनके हाथ से लगाम छूट चुकी थी। गाना फिल्मांकन के बाद रिलीज हो चुका था और ऐसे में लाख चाहकर भी लता मंगेशकर उस गाने को डिब्बे में हमेशा हमेशा के लिए बंद करवा पाने में नाकाम हो चुकी थी। जाने अनजाने हुई उस गाने की रिकॉर्डिंग की गलती का अफसोस या कहिए पछतावा लता दीदी को जीवन के अंतिम क्षण तक सालता ही रहा। तो दोस्तों, लता दीदी की रुखसती पर आज उनके अपने जीवन में हमेशा मौजूद रहने वाले इस अमिट वाक्य की बेबाक मुंहजबानी कहानी आपको कैसी लगी? TV nine digital channel को सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट बॉक्स में अपने मन की बात लिखकर बताना ना भूलें। लता दीदी की अनुपस्थिति में उनके जीवन के ऐसे ही और तमाम अनकहे अनछुए कहानी किस्सों को सुनने की तलाश में या उम्मीद में आज दिन भर जरूर बने रहिए TV nine digital channel के जरिए मेरे यानी अपने दोस्त संजीव चौहान के साथ। लता दीदी की किसी और अनछुई कहानी के साथ मेरे लौट कर आने का कीजिए बस थोड़ी देर इंतजार। तब तक के लिए नमस्कार।